Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे CHRONIC OBSTRUCTIVE PULMONARY DISEASE के बारे में, कि जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं COPD। तो COPD की जो समस्या है, ये होने के जो कारण वगैरह क्या है, कि कौन से कोजेस के कारण आपको COPD का प्रॉब्लम होता है, साथ ही ये डिसीज़ होने के बाद कौन से सिम्टम्स डेवलप होते हैं, जिसको हिंदी में हम उसको लक्षण कहते हैं और इंग्लिश में उनको कहा जाता है वो डिसीज़ के सिम्टम्स। और साथ में हम जानेंगे कि कौन से मेडिसिन्स वगैरह यूज़ होते हैं इसके ट्रीटमेंट के अंदर। तो ये हमारा PART-1 VIDEO LECTURE है अबाउट द COPD। तो टाइटल स्लाइड पर से ही आपको पता चलेगा, चल गया होगा कि COPD की जो समस्या है वो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक के रिलेटेड है, कि जो हमारा श्वसन तंत्र है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये, ये साइड का जो हमारा स्वतंत्र श्वसन तंत्र है, कि जो हमारे लंग्स है रेस्पिरेटरी सिस्टम के, वो आपको काफ़ी हेल्दी देखने को मिलते हैं ये वाले पोर्शन के अंदर। जबकि किसी को COPD का प्रॉब्लम होता है तो ये रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर, लंग्स के अंदर ऑब्स्ट्रक्शंस होते हैं, वहाँ पे आपको ब्लॉकेज देखने को मिलता है, इन्फ्लेमेशन वगैरह देखने को मिलता है। तो ये समस्या होती क्यों है, उसके और सिम्टम्स क्या डेवलप होते हैं और किस तरह से हम उसका इलाज कर सकते हैं, वो सभी को जानते हैं ये वीडियो लेक्चर के अंदर। So expert lecture by AMAR sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and the video lecture on app PHARMAROCKS. तो PHARMAROCKS का मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं कि जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे and Apple iPhone app on app store, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझते हैं डिसीज़ के बारे में डिटेल में कि व्हाट इज COPD। तो COPD मतलब कि chronic obstructive pulmonary disease. It is a group of lung disease that block the airway, airflow and make it difficult to breathe. मतलब कि आप जस्ट आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक को अच्छे से समझिए कि जो रेस्पिरेटरी ट्रैक के अंदर जो हम ब्रीथिंग करते हैं तो ये विंड पाइप के थ्रू जो एयर्स है वो हमारे लंग्स के अंदर एंटर होती है।
सो, जब कोई डिसीज़ कंडीशन नहीं होती और ये हेल्दी होता है हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम, तो जब आप ब्रीथिंग करते हैं तो जो एयर आप ब्रीथिंग के अंदर लेते हैं तो वो एयर बिना किसी ब्लॉकेज के सभी पार्ट्स तक पहुंचती है हमारे लंग्स की और वहाँ पे वो ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करेगी। अब जब समझिए कि COPD के अंदर ये यहाँ पे जो ब्लॉकेज होता है तो एयर फ्लो जो है वो ब्लॉक हो जाता है और उसके कारण जब आप ब्रीथिंग करते तो एयर तो समझो कि एंटर होती है बट लंग्स के सभी पार्ट तक वो नहीं पहुंच पाती, बिकॉज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एक ऑब्स्ट्रक्शन आप देख सकते हैं, यहाँ पे इन्फ्लेमेशन जैसा देख सकते हैं। तो ऐसे कंडीशन के अंदर क्या होता है कि एयर फ्लो जो है वो ब्लॉक हो जाता है and make it difficult to breathe, कि जो भी पर्सन को ये COPD होता है तो उसको ब्रीथिंग करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है। Chronic inflammatory lung disease that cause obstructed air flow from the lungs के लंग्स के अंदर जो मेन एयर फ्लो है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन होता है, वहाँ पे जो है वो मेनली प्रोड्यूस होता है ब्लॉकेज। तो ब्लॉकेज होने के कारण जो एयर है वो अच्छे से लंग्स के सभी पार्ट तक नहीं पहुंच पाती and it includes the chronic bronchitis and emphysema. कि जब किसी को ये COPD का जो प्रॉब्लम होता है तो उसके अंदर जो मेन दो मेडिकल कंडीशन जो एसोसिएट है वो है एक ये क्रोनिक ब्रोंकाइटिस का प्रॉब्लम और सेकंड दैट इज एम्फेसेमा। तो ये दो मेन प्रॉब्लम यहाँ पे होते हैं COPD के अंदर। तो आगे समझिए कि emphysema that means slowly destroy the air sacs in your lungs which interferes with outward airflow. ये समझिए यहाँ पे लिखा है कि आउटवर्ड एयर फ्लो, कि जिस तरह से हम ब्रेथ इन करते हैं एंड ब्रेथ आउट होता है, कि जिसके कारण सांस जब हम लेते हैं तो जो हवा है वो हमारे लंग्स के अंदर एंटर होती है और जब हम सांस को छोड़ते हैं तो वो एयर है वो हमारे लंग्स में से बाहर निकलती है। तो उसके अंदर ये जो एयर सैक्स होते हैं वो काफ़ी इन्वॉल्व होते हैं। तो COPD के अंदर और उसमें भी जब एम्फेसेमा किसी को होता है तो एम्फेसेमा में ये एयर सैक्स जो है वो स्लोली स्लोली डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट करते हैं, कि जो सबसे एंड पॉइंट हम कह सकते हैं यूजुअली हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लंग्स का, कि लंग्स के अंदर आप यहाँ पे मसल्स देख सकते हैं, यहाँ से एयरवे आ रहा है और एयरवे लास्ट में ये एयर सैक्स तक पहुँचता है और ये सब है ब्लड वेसल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं।
तो एम्फेसेमा में क्या होता है कि अलग अलग डिसीज कंडीशन के कारण कि जो रीजन्स है COPD होने के, वो रीजंस के कारण आपके ये जो एयर सैक्स जो है वो होते हैं डिस्ट्रॉय। फिर आगे समझिए क्या होता है। सेकंड जो उसके के साथ इन्वॉल्व होती है दूसरी कंडीशन दैट इज़ ब्रोंकाइटिस. तो bronchitis causes inflammation and narrowing of the bronchial tubes, कि जो हमारी मेन विंड पाइप है और उसकी जो आगे जाके ब्रांचेस तैयार होती है वो ब्रांचेस धीरे धीरे नैरो होती जाती है और वहाँ पे इन्फ्लेमेशन डेवलप होता है, which allow mucus to build up. तो यहाँ पे दो कंडीशन से आपके लंग्स जो है वो और ज़्यादा डैमेज होना स्टार्ट होते हैं। एक तो एम्फेसेमा क्या करेगा, ये एयर सैक्स को डैमेज करेगा और यहाँ पे उनका धीरे धीरे डिस्ट्रॉय होना ये स्टार्ट करेगी, और ये हो गया फर्स्ट प्रॉब्लम। और सेकंड प्रॉब्लम जो यहाँ पे होता है दैट इज़ ब्रोंकाइटिस का प्रॉब्लम, कि जिसके कारण जो आपकी ब्रोंकाइज वगैरह है, ब्रोंकियल ट्यूब से वो हो जाती है नैरो और वहाँ पे बिल्डअप होना स्टार्ट होता है म्यूकस। अब म्यूकस डेवलप होगा उसका मतलब हम इनडायरेक्टली समझे तो वहाँ पे जो कफ है वो एक्सेसिव अमाउंट पे प्रोड्यूस होता जाएगा और धीरे धीरे खांसी आना भी पेशेंट को स्टार्ट होगा और इतना ज़्यादा कफ जो है वो वहाँ पे जमा हो जाएगा कि जिससे आपको चेस्ट के अंदर काफ़ी टाइटनेस जैसा फील होगा और ये कफ जो है वो अंदर ही अंदर काफ़ी अमाउंट के अंदर एक्यूमुलेट होता जाता है। तो ये दो मेन प्रॉब्लम्स जो है वो होते हैं COPD के अंदर कि पेशेंट को एम्फेसेमा भी होता है एंड ब्रोंकाइटिस, और उसके कारण आगे जाके CHRONIC OBSTRUCTIVE PULMONARY DISEASE जो है वो डेवलप होती है। तो अब जो हम पॉइंट समझने वाले हैं वो आपके लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे कि उसके कोजेज़ क्या है, कि कौन से ऐसे रीजन्स है कि जिसके कारण COPD होता है। तो सबसे पहले ये एक रीज़न है कि long term exposure to air pollution, मतलब कि आप ऐसे एरिया में रहते हैं कि काफ़ी एयर जो है वो वहाँ की पॉल्यूटेड है, कि जहाँ पे जिस तरह से आप ये जो ऊपर वाला जो डायग्राम देख रहे हैं कि व्हीकल्स के कारण भी काफ़ी पॉल्यूशन हो रहा है, ये जो इंडस्ट्रीज़ का जो इलाका है, एरिया है, उसके कारण भी वहाँ पे काफ़ी पॉल्यूशन जो है वो फैल रहा है। तो ऐसे एरिया के अंदर आप समझो कि काफ़ी ज़्यादा देर रहते हैं और वो एयर जो है वो कंटिन्यूसली आप इनहेल करते हैं, तो ऐसे कंडीशन के अंदर आगे जाके आपको COPD का प्रॉब्लम हो सकता है। So long term exposure to air pollution and inhaling dust can also cause the COPD.
तो एक क्या पॉल्यूशन के अंदर रहते हैं, एयर पॉल्यूशन वाले एरिया के अंदर, और दूसरा आप जो है वो इनहेल करते हैं डस्ट को। फिर बात आती है फैमिली हिस्ट्री की, कि अगर आपके फैमिली के अंदर किसी को COPD रहा था कि जो एक जेनेटिक फैक्टर हम कह सकते हैं, तो उसके कारण भी COPD हो सकता है। फिर एक्सपोज टू लंग इरिटेंट्स, ऐसे इरिटेंट्स की जो आपके लंग्स को इरिटेट करते हैं, डैमेज करते हैं, उनके कांटेक्ट में आप आते हैं। स्मोकर्स और have a smoke in a past, तो ये एक, एक प्राइमरी रीज़न है कि लंग्स के डैमेज होने का और COPD होने का सबसे बड़ा जो कोई रीज़न है तो that is a smoking. Expose to a lot of second hand smoke, कि समझो कि ये वाला पर्सन जो स्मोकिंग कर रहा है तो उसके जो स्मोक के कांटेक्ट में जो दूसरा पर्सन आता है तो उसको भी COPD होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं, जिसको हम कहते हैं कि सेकंड हैंड स्मोक। फिर पास्ट में आपको अस्थमा हुआ था या फिर कोई दूसरे रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड कंडीशंस हुए थे, लाइक न्यूमोनिया जैसी कंडीशन है, रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन हुआ था, तो उसके कारण भी आगे जाके समझो कि वो कंडीशंस ट्रीट नहीं के, कर, की जाती तो आगे जाके वो CHRONIC OBSTRUCTIVE PULMONARY DISEASE के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। फिर ये समझिए कोजेस के अंदर कि lungs are destroy as a result of damaging exposure to cigarette smoke, कि अगर कोई पर्सन सिगारेट स्मोक करता है या फिर टोबैको स्मोकिंग करता है तो उसका जो धुआँ है, उसका जो स्मोक है वो आपके जो लंग्स है उसको करता है डैमेज। तो lungs are destroy as a result of damaging exposure to cigarette smoke and other irritating gas, not only the cigarette smoke और दूसरे भी दूसरे इरिटेटिंग गैसेस की। यहाँ पे आप नीचे वाला ये डायग्राम देखिए तो आप ऐसे एयर पॉल्यूटेड एयर है और उसमें भी ऐसे काफ़ी हार्मफुल गैसेस होते हैं कि वो जब आप इनहेल करते हैं तो उनके कारण कि आपके जो लंग्स हैं वो डिस्ट्रॉय होते हैं and also by a particulate matter, कि ऐसे मैटर्स के लाइक लेड वगैरह है, उस सब की इम्प्योरिटीज़ वहाँ की एयर के अंदर है और ऐसी एयर समझो कि आप इनहेल करते हैं तो उसके कारण भी जो पॉल्यूटेड एयर के इनहेलेशन के कारण एज वेल एज जो सिगरेट स्मोक के जो इनहेलेशन के कारण आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर exposure to tobacco smoke, the most significant risk factor for COPD is long term cigarette smoking. तो ये आप देख सकते हैं। तो प्रिवेंशन में एक यही रहेगा कि you must have to avoid the cigarette smoking.
फिर पीपल विथ अस्थमा की जिनको अस्थमा था पास्ट के अंदर तो उनको भी आगे जाके COPD का ये जो प्रॉब्लम है वो हो सकता है। तो ये सब सब थे अलग अलग कोजेज अबाउट द COPD। अब समझते हैं उसके सिम्टम्स के बारे में। तो जब आपके लंग्स वगैरह डैमेज होते हैं COPD के अंदर तो सबसे पहले ये एक सिम्टम डेवलप होता है, that is shortness of breath. मतलब कि ब्रीथिंग में जो है वो काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है पर्सन को। तो उसके ट्रीटमेंट के तौर पे जो सपोर्टिव केयर जो हम कहते हैं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑक्सीजन थेरापी जो है वो कंटिन्यूसली पेशेंट को दी जाती है कि जिसके कारण उसको कोई ब्रीथिंग के अंदर डिफ़िकल्टी ना हो। और यहाँ पे देखिए shortness of breath and specially during the physical activities. फिर दूसरा जो सिम्टम डेवलप होता है that is wheezing and chest tightness, कि वीजिंग जैसा होता है, चेस्ट टाइटनेस जैसा होता है पर्सन को, बिकॉज वहाँ पे जो है तो ये जो होने का मेन रीज़न है वो है कि कफ जमा होना। कि अभी जो हमने बात की कि जो ब्रोंकाइटिस की कंडीशन भी डेवलप होती है COPD के अंदर, तो वो क्या करता है यूज स्पेशली जो कफ है वो काफ़ी एक्यूमुलेट होता है आपके चेस्ट के अंदर। उसके कारण क्या होता है कि जब पर्सन ब्रीथिंग करता है जो वीजिंग जैसा साउंड, मतलब कि जो विसल का जो साउंड है वो ऐसा प्रोड्यूस होता है ब्रीथिंग एंड ब्रेथ आउट के दौरान, कि जिसको हम वीजिंग कहते हैं। चेस्ट टाइटनेस मतलब कि आपके चेस्ट के अंदर काफ़ी कफ जमा होने के कारण चेस्ट टाइटनेस जैसा फील होता है। तीसरा कंडीशन एक chronic cough that may produce a mucus, कि जिसको हम कहते हैं sputum, that may be clear, white, yellow और ग्रीनिश। कि जब पर्सन को क्रोनिक कफ होना स्टार्ट हो जाता है, मतलब कि खांसी आना शुरू हो जाती है, और वो खांसी के अंदर जो है वो म्यूकस डेवलप होता है, मतलब कि गीली खांसी होती है कि जिसके अंदर म्यूकस जो है वो इन्वॉल्व होता है, और वो म्यूकस की जिसको हम स्पुटम कहते हैं उसका समझो कि एनालिसिस किया जाए तो वो क्लियर हो सकता है या फिर वाइट, येलो और ग्रीनिश। दूसरे आप सिम्टम्स देखें COPD के तो फ्रीक्वेंट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस हो सकते हैं, लेक ऑफ एनर्जी, पर्सन काफ़ी वीक हो जाता है, इसलिए यहाँ पे देखो लिखा है कि person feel the very fatigue, easily fatigue, मतलब कि जल्दी से थकान होती है बिकॉज ऑक्सीजन जो है वो पर्सन को प्रॉपर नहीं मिल पाता, और जिसके कारण उसकी जो बॉडी की जो कैपेसिटी है काम करने की वो काफ़ी कम हो जाती है। इसके कारण पर्सन जो है वो वीकनेस फील करता है, एनर्जी काफ़ी कम हो ऐसा फील करता है, लेक ऑफ एनर्जी।
इसी के कारण आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ऑक्सीजन जो है वो कंटिन्यूसली उसको दिया जाता है externally. Unintended weight loss, person का जब आप वेट मेज़र करोगे तो वेट लॉस होता है। Swelling in ankles, ankle swelling होता है, फीट और लेग्स, क्रोनिक कफ डेवलप होता है। डिस्पनिया मतलब कि डिफ़िकल्ट और लेबर ब्रीथिंग, ब्रीथिंग करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी होना। एंड नेल क्लम्बिंग, कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये जो नेल जो है वो डेवलप होना, कि जिसको हम कहते हैं नेल क्लम्बिंग या फिर डिजिटल क्लम्बिंग जिसको कहा जाता है, कि आगे के जो एंड होते हैं नेल्स के वो इस तरह से डेवलप होते हैं। तो अब बात आती है डायग्नोसिस की कि किस तरह से ये कंडीशन को डायग्नोस किया जाता है। तो सिंपल टेस्ट की जिसको स्पायरोमेट्री हम कहते हैं, तो स्पायरोमेट्री से डायग्नोसिस होता है कि जिसके अंदर मेनली ऑक्सीजन लेवल वगैरह चेकअप किए जाते हैं पर्सन के। फिर दूसरे इमेजिंग टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं, जैसे कि चेस्ट एक्सरे निकाला जाता है कि ये वाला डायग्राम ए जो आप देख सकते हैं that is chest x-ray, और उसके साइड में जो डायग्राम बी है वो आप देख सकते हैं that is a CT scan of the chest. तो चेस्ट एक्सरे निकाला जाता है as well as CT scan की जाती है चेस्ट की। This image can provide detail look at your lungs, blood vessels and heart. An arterial blood gas test वो भी परफॉर्म किया जाता है। And this involves taking a blood sample from an arteries to measure your blood oxygen, carbon dioxide and other important level. So diagnosis से जो आपको पता चलता है कि कितने अमाउंट में ऑक्सीजन जो है वो प्रेजेंट है या फिर सी ओ टू का लेवल, ऑक्सीजन एंड सी ओ टू का लेवल पता चलता है, एज वेल एज कितने अमाउंट में जो कफ प्रेजेंट है आपके चेस्ट के अंदर वो पता चलता है ये डायग्नोसिस से। और उसके बेसिस पे आगे जो है वो ट्रीटमेंट जो है वो की जाती है कि कहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन है, कहाँ पे किस तरह से डैमेज है, वो सब ये डायग्नोसिस टेस्ट से पता चलता है। अब जो नेक्स्ट बात आती है वो है मेडिसिन के, कौन से मेडिसिन्स यूज़ होते हैं to manage the condition of a COPD, कि COPD के मैनेजमेंट में कौन से मेडिसिन्स यूज़ किए जाते हैं। तो फर्स्ट हम देखें तो ब्रोंकोडायलेटर्स को प्रिस्क्राइब किया जाता है टू डायलेट द ब्रोंकाइस की जो एयरवे काफ़ी ब्लॉक हो जाता है, नैरो हो जाता है, तो उसको वाइड करने के लिए, वो ब्लॉकेज को ओपन करने के लिए ब्रोंकोडायलेटर्स जो है वो फर्स्ट चॉइस बनते हैं ये TREATMENT के अंदर। उसके बाद जो है वो इन्हेलेशन से लेने वाले जो स्टेरॉइड्स मेडिकेशंस है कि इन्हेलेशन के थ्रू, एरोजोल के थ्रू या फिर इन्हेलर्स के थ्रू वो पेशेंट लेते हैं, एज वेल एज नेबुलाइजर्स के थ्रू भी उनको दिया जाता है। फिर कॉम्बिनेशन वाले इन्हेलर्स की जिसके अंदर एक या दो मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन है, ओरल स्टेरॉइड्स के मेडिकेशंस भी दिए जाते हैं। थियोफाइलिन देख सकते हैं कि आप etofylline as well as theophylline के tablet, antibiotics and phosphodiesterase four inhibitor, जैसे कि यहाँ पे रोफ्लोमिलास्ट के टैबलेट की जो 500 माइक्रोग्राम की स्ट्रेंथ के अंदर आप देख सकते हैं। तो ये सभी मेडिकेशंस जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं टू ट्रीट और मैनेज ऑफ द COPD। तो ये सभी मेडिसिन्स को हम डिटेल में सीखेंगे पार्ट टू वीडियो लेक्चर में COPD के, जिसके अंदर हम डिटेल में सीखेंगे कि pharmacology of drugs acting on respiratory system and drug use in it the management of COPD के, वो हमारा स्पेशल वीडियो लेक्चर रहेगा part two on a COPD। तो जो ब्रोंकोडायलेटर्स हैं उनके बारे में भी हम स्टडी करेंगे, एज वेल एज जितने भी दो मेडिसिन है कि जो COPD में यूज़ होते हैं वो सभी को हम सीखेंगे पार्ट टू वीडियो लेक्चर के अंदर। तो पार्ट टू रहेगा हमारा specially about the detail pharmacology of medicine use in management of COPD। So get our lecture notes on a PHARMAROCKS app की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, Apple iPhone app on app store. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.